जय माता दी मित्रों, स्वागत है आप लोगों का पुनः एक बार आपके अपने YouTube channel brahmand urjaa में। और आज हम बात करने वाले हैं अक्टूबर माह के राशिफल के बारे में, जो मासिक राशिफल और चंद्र राशि पे आधारित राशिफल है। और इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। साथ ही साथ वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ उपाय बताऊंगा जिन्हें करने से आप अपने अक्टूबर महीने में आने वाली समस्याएं, आने वाली परेशानियों को दूर कर सकते हैं। चलिए, तो अगर हम बात करें धनु राशि वाले जातकों के बारे में कि धनु राशि वाले जातकों का अक्टूबर 2021 का महीना कैसा रहेगा, कैसी रहेगी आपके व्यापार की स्थिति, आपके नौकरी की स्थिति, आपके परिवार की स्थिति, आपके स्वास्थ्य की स्थिति, आपके दाम्पत्य जीवन की स्थिति और आपके लव लाइफ की स्थिति यानी प्रेम जीवन की स्थिति के बारे में। तो सबसे पहले अगर हम देखें आपके परिवार जीवन के बारे में, पारिवारिक स्थिति के बारे में, तो परिवार में सब कुछ ठीक ठाक अक्टूबर के महीने में आपका रहने वाला है। आपको अपने ननिहाल पक्ष से कोई ना कोई शुभ समाचार भी मिलता हुआ नजर आएगा। ऐसे में सभी के प्रति अपने व्यवहार को आप कोमल रखें और किसी भी प्रकार के लड़ाई झगड़े से बचने की कोशिश करें और हो सके तो लड़ाई झगड़े से दूर ही रहें। आप अपना ज़्यादातर समय अपने परिवार को देंगे तथा उनके साथ साथ आपका जो स्वभाव है वो मैत्रीपूर्ण रहेगा, अनुकूल रहेगा और आपके साथ उनका जो एक रिलेशन है वो दोबारा से उमड़ कर और मजबूती के साथ सामने आएगा। इसके साथ अगर देखें तो अगर आप संयुक्त परिवार में रहते हैं, जॉइंट फैमिली में रहते हैं, तो संयुक्त परिवार में अगर लोग हैं, आपके सगे संबंधी हैं, तो उनसे भी आपकी बातचीत अच्छी बन सकती है। और अगर पहले से कोई वाद विवाद चल रहा है, लड़ाई झगड़ा आपके बीच में चल रहा है या अनबन चल रही है, तो वो भी अक्टूबर के महीने में आपकी समाप्त हो जाएगी। इसके साथ एक बहुत बड़ी बात है जो है आपके लिए कि अगर आपकी कोई पुश्तैनी ज़मीन है, पुश्तैनी प्रॉपर्टी है जिसको लेकर आपके परिवार में वाद विवाद है और उसको लेकर कोई फैसला नहीं बन पा रहा है, काफ़ी समय से आप लगे हुए हैं, या कोर्ट कचहरी का मामला भी बन चुका है उसको लेकर, तो अक्टूबर के महीने में वो भी आपका समाप्त हो जाएगा। अब अगर बात करें धनु राशि वालों के व्यापार और नौकरी की स्थिति के बारे में, या व्यापार कैसा रहेगा, नौकरी की स्थिति अक्टूबर में कैसे रहेगी, क्योंकि ये एक बड़ा चिंता का विषय होता है कि अक्टूबर का महीना है या पिछले कई महीनों में, या मैं कहूँ जब से कोरोना आरंभ हुआ डेढ़ साल में नौकरी और बिजनेस ठप हो चुके हैं, बड़े लोग परेशान हैं नौकरी हो या व्यापार को लेकर। तो उसी पर हम एक बार नज़र डाल लेते हैं कि अक्टूबर के महीने में, देखिए अक्टूबर के महीने में व्यापार के क्षेत्र में आपको आकस्मिक धन मिलने के संकेत हैं, अच्छे धन प्राप्ति के आपके योग बन रहे हैं। आपको ध्यान देना है कि आप जो भी कार्य करते हैं उसे आप पूर्ण रूप से देख परख कर उस कार्य में ध्यान दें, जितना हो सके उसमें समय दें, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो जो आपके धन के योग बन रहे हैं वो आपके बिगड़ भी सकते हैं। अगर आप बाजार में आपको कोई नकारात्मक छवि आपकी बनी हुई थी पुराने समय से, या आपके बाजार में कोई शत्रु थे जो आपको परेशान कर रहे थे, तो उनसे भी आपको छुटकारा मिलेगा, उनको आप परास्त कर सकते हैं और आपके व्यापार में आपको पुनः वृद्धि होती हुई नजर आएगी। अपने स्वभाव, जो आपका स्वभाव है, मित्रपूर्ण स्वभाव है, उससे भी आपको व्यापार में अच्छे योग बनते हुए नजर आएंगे, यानी आपको कॉन्ट्रैक्ट से नए-नए कॉन्ट्रैक्ट भी प्राप्त होंगे। अगर आप कला के क्षेत्र में काम कर रहे हैं या किसी द्वारा आप किसी के द्वारा मार्गदर्शन के क्षेत्र में काम करते हैं, आपको कोई मार्गदर्शन करता है, तो उसके लिए भी आपके लिए काफ़ी अच्छा समय ये रहने वाला है। नौकरी कर, जो नौकरी कर रहे हैं लोग, उनको अपने नए अवसर प्राप्त होंगे, नौकरी के नए-नए अवसर प्राप्त होंगे। अगर आपके पास नौकरी नहीं है, परेशान है, तो इस अंतर, समय अंतराल में यानी अक्टूबर के महीने में शुरुआती सात दिन से आठ दिन के अंदर अंदर ही आपको कोई ना कोई अच्छी नौकरी प्राप्त हो जाएगी। अगर शिक्षा और कैरियर के बारे में बात करें, शिक्षा की स्थिति कैसी रहेगी और उससे आपके कैरियर पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो शिक्षा के लिए यह माह बिल्कुल अनुकूल है आपके लिए। पढ़ाई लिखाई को लेकर आप ज़्यादा आशावादी इस समय रह सकते हैं। स्कूल में पढ़ रहे छात्र किसी चीज़ को लेकर भ्रमित ना हो, आप कंफ्यूज ना हो, क्योंकि ये जो समय है ये थोड़ा उलझाने वाला समय आपके लिए रह सकता है। पर कोशिश करें जो भी आप कार्य कर रहे हैं, जो भी आप सीख रहे हैं, आप शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, तो उसी क्षेत्र में आप अपने आप को अग्रसर रखें, ये आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। आपको उचित राह दिखाने के लिए आपके जो अध्यापक हैं वो हमेशा पूर्ण रूप से अक्टूबर के महीने में आपके साथ खड़े रहेंगे, आपको मार्गदर्शन करते रहेंगे। कुछ आपको कंपनी है जहां से नौकरी का प्रस्ताव आ सकता है और आप नौकरी भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्रेम जीवन यानी लव लाइफ के लिए अगर हम बात करें तो आपका अपने ऑफिस में ही किसी न किसी सहकर्मी के ऊपर आकर्षण आ सकता है अक्टूबर के महीने में, लेकिन आप मन की बात कहने से बेचैन रहेंगे। सिंगल लोगों को अपने लिए एक नया जीवन साथी मिल सकता है। जो लोग विवाहित हैं, विवाह की प्रतीक्षा कर रहे हैं, उनकी बात इस माह में आगे बढ़ सकती है। वैवाहिक जीवन है, अगर आपका शादी हो चुकी है तो सुख में रहने वाला है अक्टूबर का महीना। वे कुछ बातों को लेकर मनमुटाव की स्थिति भी आपकी बन सकती है, तो इसलिए ध्यान दीजिएगा। अगर आप जितना हो सके आप एक दूसरे के प्रति अपने जो आपकी अंदर एक दूसरे के प्रति इज्जत है, मान सम्मान है, उसे बनाकर रखें। कोई भी ऐसी वाणी ना बोलें जो आपके वैवाहिक जीवन को विघ्न कर सकते हैं, तो इसलिए आप विशेष रूप से ध्यान रखें। और अगर अहंकार आपके पास है भी, आप अहंकार करते भी हैं, तो कोशिश करें अक्टूबर में आप अहंकार को अपने ऊपर हावी ना होने दें। स्वास्थ्य की अगर बात करें, धनु राशि वालों की हेल्थ की बात करें, जो एक बहुत बड़ा चिंता का विषय है कोरोना काल से, तो स्वास्थ्य की दृष्टि से यह माह उतार चढ़ाव भरा रहने वाला है आपके लिए, मिश्रित परिणाम लेकर आया है। इस माह में आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या बन सकती है, कोई ना कोई परेशानी आपको बन सकती है। शरीर में पानी की कमी आपको हो सकती है। वहीं दो से तीन लीटर पानी आप रोज अवश्य जरूर पिएं, अन्यथा आपको पानी की समस्या बॉडी में बनती हुई नजर आएगी। माह के दूसरे सप्ताह में आपको मधुमेह के रोग रोगी अगर आप पहले से हैं, आपको डायबिटीज़ है, तो माह के दूसरे सप्ताह में आपको इसको लेकर ज़्यादा परेशानी भी झेलनी पड़ सकती है। तो आप खान पान करते समय विशेष रूप से ध्यान दें, मीठा बिल्कुल ना खाएं, जितना हो सके मीठे को अवॉइड करें, अन्यथा आपको परेशानी भी हो सकती है। अक्टूबर के माह में धनु राशि वालों का अगर व्यवहार की मैं बात करूं तो व्यवहार में चिड़चिड़ापन आपका देखने को जरूर मिलेगा। ऐसे में योग को अपनाएं और जीवन में जितना हो सके संभव हो सके आप एक्सरसाइज जरूर करें। अगर बाहर नहीं जा सकते तो व्यायाम भी आप घर पर कर सकते हैं। ये धनु राशि वालों का मासिक राशिफल है जो अक्टूबर 2021 का है। इसके अतिरिक्त अगर आपको अपनी किसी समस्या या अपनी राशि के बारे में जानना है, अपने स्वास्थ्य की स्थिति के बारे में या आपके परिवार की स्थिति के बारे में या कुंडली का विश्लेषण कराना है, तो आप हमारे दिए गए नंबर्स पर अपनी डिटेल हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। हम आपकी कुंडली का मूल रूप से निश्चित रूप से आकलन करके आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। जय माता दी मित्रों।